तो क्या आप भी मेरी तरह विंग्चॉन फैन हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं सिमलिन ताउ जिसे फर्स्ट फॉर्म अफ विंग्चॉन कहा जाता है जिसका मतलब होता है लिटल आइडिया इसलिए ग्रांड मास्टर एइपमेंट कहते हैं कि सिमलिन ताउ एक बिगनिंग कोर्स ना होक कर फाउंडेशन है विंग्चॉन का क्योंकि सिमलिन ताउ से ही विंग्चॉन की अनदर फॉर्म को डवलब किया जा सकता है तो बीना टाइम वेस्ट के विडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले समझते हैं क्यों इसे स्वर्स स्टेप ओफ विंग्चॉन कहा गया है सबसे पहला पॉइंट है इसी से प्रैक्टिशनर को विंग्चॉन के सभी हैंड नुवमेंट्स और स्ट्राइक्स का पता चलता है और इसी की हेल्प से वो इनकी अप्लिकेशन को भी समझते है दूसरा उसका स्टांस प्रॉपर होता है तीसरा पॉइंट है की स्ट्राइक और ब्रेथ के बीच का कॉडिनेशन इंप्रूव होता है चौथा पॉइंट है सेंटर लाइन स्ट्राइकिंग की अंडरस्टेंडिंग इंक्रीज होती है और पाँछो पॉइंट है कि ये एक प्रकार का मेडिटेशन है तो इसे मेडिटेशन के रूप में भी किया जा सकता है ऐसे ही बहुत सारे बेनिफिट हैं सिम्लिम ताओ के तो और साथ ही साथ गौंग की एनरजी को भी यूज किया जाता है सेकेंड सेक्शन में स्ट्रेंथ एंड पाउर को यूज करने की ट्रेनिंग की जाती है जिसमें फैजिंग हैंड यानि की रिलीज और पाउर का भी यूज किया जाता है और साथ ही साथ दोनों हाथों को एक सबանना करते हैं, हमसल मेमोरी में उसी तरक से याद रखने के लिए प्रैक्टिस की जाते हैं. तो दोस्तो अगर आपको Wing Chun में Mastery करनी है तो Simling Tao को सही से समझना होगा तो Simling Tao के First Step में सबसे पहले Stance की Practice की जाती है और Frontal Stance में ही Slim Tao की सारी Forms की Practice की जाती है दोस्तो आपका Stance जितना ज़्यादा Stable होगा आपके Strike और Defense उतने ज़्यादे मजबूत होगे अगर बात करें Second Set की तो Second Set में Tan Sao, Huyn Sao और Jam Sao को Practice किया जाता है जहां Tan Sao का मतलब होता है Opening Hand, Huyn Sao का मतलब हुआ Circling Hand और Jam Sao का मतलब हुआ Striking Hand यहाँ पर Double Tan Sao का Use Center Line को Check करने के लिए होता है बट इसके और भी Use हो सकते हैं फर Huyn Sao रिस्ट की Flexibility को Improve करने के लिए Use की जाती है और Last May Jam Sao की Practice की जाती है जिसमें Fist से Strike की जाती है दोस्तों आपने गौर क्या होगा कि Wing Chun में Boxing की तरह Horizontal Fist से Strike नहीं की जाती है बलकि Vertical Fist से Strike की जाती है और इसे ही Wing Chun की Backbone भी कहा जाता है यहाँ पर Steps पहले Left Hand से किया जाता है और फिर Same Steps को Right Hand से Repeat किया जाता है तो दोस्तों सबसे पहले Left Hand के Mid Town Sao का Use करते हुए Hun Sao और Wu Sao को Use करते हैं जहाँ पर Wu Sao का मतलब हुआ Protecting Hand और फिर Hand को Chest के पास लाते हैं और Fook Sao को Practice करते हैं जहाँ Fook Sao को Resting Hand भी कहा जाता है और इन Steps को 3-4 टाइम Repeat करना होता है और फिर Same Steps Right Hand से करने होते हैं तो फोर्थ सेट का प्रारंब Left Hand के गमसाव से होता है फिर Right Hand, Rear Hand, Frontal गमसाव को Use करते हुए Double Hand, Lens Sao को Use किया जाता है उसके बाद Fook Sao को Use करते हुए फिर Lens Sao को Use करना होता है Lens Sao की Position में आकर Chum Sao, Jut Sao को Use करते हुए Bujit Sao को Use करते हैं फिर Long Bridge Gums Sao को Use करते हुए Tais Sao, Hins Sao के साथ Fourth Set का अंद किया जाता है जहां Gums Sao, Lens Sao, Jut Sao, Tais Sao, Abujit Sao का मतलब हुआ Pressing Hand, Choking Hand, Uplifting Hand और Darting Hand Similim Tau के Fifth Step में Left Hand Wushao से Set का प्रारंब किया जाता है और फिर Left Hand Paksao करते हुए Hinsao से Set का अंद किया जाता है और Same Steps Right Hand से भी किये जाते हैं ये दोनों Steps भी Wing Chun में बहुत Importance रखते हैं क्योंकि इन दोनों की Applications Wing Chun के Attack and Defense System को बहुत जादा Powerful बनाती है अगर बात करें Similim Tau के Sixth Set की तो ये Left Hand Tansaw से प्रारंब होता है और इसी हाथ के Jums Sao, Kwas Sao, Lous Sao को Practice करते हुए Jums Sao पे इसका अंत होता है और फिर Same Steps को Right Hand से करके Sixth Set को Complete किया जाता है जहां Jums Sao का मतलब है Striking Hand and Detaining Hands दोस्तो, Seventh Set Left Hand Bong Sao से स्टार्ट होता है उसके बाद Same Hand के Tansaw को यूज़ करके तोकसाव करने के बाद विंसाव से Left Hand Set को Finish किया जाता है और फिर Same Steps Right Hand से Repeat किये जाते है दोस्तो, यहां पे बाउंकसाव का मतलब Wing Arch Hand है और तोकसाव का मतलब Lifting Hand है अगर बात करें सिमलिमताव के Final Set की तो ये भी अन्य Sets की तरह ही Left Hand से स्टार्ट होता है इसमें Left Hand तुच्छाव के बाद Right Hand तुच्छाव किया जाता है और उसके बाद 3 टाइम Chain Pant Chase किये जाते है और फाइनली विंसाव से इस सेट को भी Finish किया जाता है दोस्तो, सिमलिमताव के तीनों सेक्षन को प्रॉपरली Learn करने के बाद ही Next Form को Learn किया जाता है दोस्तो, इसी के साथ सिमलिमताव की इस सीरीज का अंत करते हैं और अगर आपको सभी Hand Moments के लिए practical वीडियो चाहते हैं तो हमें comment section में जरूर mention करें तब तक के लिए आप सभी को हमारा प्यारबरा पढ़नाम